गुरुकुल के परिवेश में जो पास्चात संस्किर्ती और गुरुकुल दोनों जो है एक तरीके से प्रतिस्परदात्मक रूप से चल रहे हैं तो ऐसे में जो आज के अविवाबकों का जो परियता है वो पास्चात संस्किर्ती से प्रवावित तो है तो इसलिए गुरुकुल की जो सहली है और गुरुकुल की अध्यापन विवस्ता है तो उसमें समलित आज के अविवाबक कम हो पा रहे हैं उनकी जो है उनसे अपेक्षा है कि वो लोग जो है गुरुकुल की विवस्ताओं को सुईकार जाए है